के हित में विस्त्रित चर्चा की वे विचार मंथन लगवक तीन वर्स तक चला अंतता डक्टर बावा साहिब आमबेटकर ने प्रारूप समिति के अध्धक्ष की हैसियत से संबिधान को आधिकारिक स्वरूप प्रदान किया और वे हमारा आधार भूत ग्रंत बन गया यद्धिपी हमारे संबिधान का कलेवर विस्त्रित है क्योंकि उसमें राज्य के कामकाज की विवस्ता का भी विवर्ण है लेकिन संबिधान की संक्षिप्त प्रस्तावना में लोकतंत्र, नियाय, स्वतंतरता, समानता और बंदुत्य के मार्ग दर्सक सिधान्त, सार रूप से उलिखित है, इन आदर्सों से उस ठोस आधार सिला का नर्मान हुआ है, जिस पर हमारा भब गनतंत्र मजबूती से खड़ा है, इनी जीवन मूल्यों में हमारी सामोहिक विरासत भी परलक्षित होती है, इन जीवन मूल्यों को मूल अधिकारों तथा नागरिकों क मूल करतब्यों के रूप में हमारे संविधान द्वारा भुनियादी महत्व परदान किया गया है, अधिकार और करतब्य एक ही सिक्के के दो पहलू है, संविधान में उलिखित मूल करतब्यों का नागरिकों द्वारा पालन करने से मूल अधिकारों के लिए समुचित वात बनता है आहवान किये जाने पर रास्ट्र की सेवा करने के मूल करतब को निभाते हुए हमारे करोणों देशबासियों ने स्वक्षिता अवियान से लेकर कोविड टीका करन अवियान को जन अंदोलन का रूप दिया है ऐसे अवियानों की सफलता काम बहुत बड़ा स्रे हमारे करतब पराण नागरिकों को जाता है मुझे विश्वास है कि हमारे देशबासि इसी करतब निस्ठा के साथ रास्ट्र हित के अवियानों को अपनी सक्री भागीदारी से मजबूत बनाते रहेंगे प्यारे देशबासियो भारत का संविधान 26 नवंबर 1949 को संविधान सभादवारा अंगीकरत अदिनियमित और आत्मार्पित किया गया उस दिन को हम संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं उसके दो महिने बाद 26 जनवरी 1950 से हमारा संविधान पूर्टा प्रभावी हुआ ऐसा सन 1930 के उस दिन को यादगार बनाने के लिए किया गया था जिस दिन भारत वासियों ने पूरी आजादी हासिल करने का संकल्प लिया था सन 1930 से 1947 तक हर साल 26 जनवरी को पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में मनाया जाता था अतहा ये ते किया गया कि उसी दिन से संविधान को पूर्टा प्रभावी बनाया जाए सन 1930 में माद्मा गांधी ने देशवासियों को पूर्ण स्वराज दिवस मनाने का तरीका समझाया था उन्होंने कहा था चूकि हम अपने धे को अइंसात्मक और सच्चे उपायों से ही प्राप्त करना चाहते हैं और यह काम हम केवल आत्मशुद्धी के द्वारा ही कर सकते हैं इसलिए हमें चाहिए कि उस दिन हम अपना सारा समय यथा शक्ती कोई रचनात्मक कारे करने में बिताएं यथा शक्ति रचनात्मक कारे करने का गांदी जी का यह उपदेश सदेव प्रासंगिक रहेगा उनकी इक्षा के अनुसार गरतंतर दिवस का उत्सो मनाने के दिन और उसके बाद भी हम सब की सोच और कार्यों में रचनात्मकता होनी चाहिए गांदी जी चाहते थे कि हम अपने भीतर जहाग कर देखें आत्मे निरीक्षन करें और बेहतर इंसान बनने का प्रियास करें और उसके बाद वाहर भी देखें, लोगों के साथ सायोग करें और एक बेहतर भारत तता बेहतर विश्व के निर्मान में अपना योगदान करें प्यारे देखवासियोव, मानव समुदाय को एक दूसरे की साहता की इतनी जरूरत कभी नहीं पड़ी थी जितनी की आज है अब दो साल से भी अधिक समय बीट गया है, लेकिन मानवता का कुरोना वाइरस के विरुद्ध संगर्ष अभी भी जारी है इस महामारी में हजारों लोगों को जान से हाँ दोना पड़ा है, पूरे विश्व की अर्थ व्यवस्ता पर आगात हुआ है, विश्व समुदाय को अबूद पूर्व विपदा का सामना करना पड़ा है नित नए रूपों में यह वाइरस नए संकट प्रिस्तुत करता रहा है, यह इस्तिती मानोजाती के लिए एक असाधारन चुनोती बनी हुई है मामारी का सामना करना भारत में अपिक्छाक्रत अधिक कठिन होना ही था हमारे देश में जन संक्या का घनत बहुत ज़ादा है और विकास सील अर्थ विवस्ता होने के नाते हमारे पास इस अद्रस शत्रू से लड़ने के लिए उप्यूक्त इस्तर पर बुनियादी धाचा तथा आवस्यक संसाधन परियाप्त मात्रा में उपलब्द नहीं थे लेकिन ऐसे कटिन समय में ही किसी रास्टर की संघर्स करने की छमता निखरती है मुझे ये कहते हुए गर्व का अनवो होता है कि हमने कुरोना वाइरस के खिलाफ असाधारन द्रश संकल्ब और कारिश छमता का परदर्सन किया है पहले वर्स के दौरान ही हमने स्वास्त सेवा के बुनियादी धाचे को बिस्तरत तथा मजबूत बनाया और दूसरे देशों की मदद के लिए भी आगे बढ़े दूसरे वर्स तक हमने स्वदेशी टीके विक्सित कर लिए और विश्व इतिहास में सबसे बड़ा ठीका करन अवियान सुरू कर दिया यह अवियान तेज गती से आगे बढ़ रहा है हमने अनेक देशों को वैक्सीन तथा चिकित्सा सम्मंधी अनसुविधाय प्रदान कराई है भारत के इस योगदान की वैस्विक संगठनों ने सरहना की है दुर्भाग से संकट की स्थितियां आती रही है क्योंकि वाइरस अपने बदलते स्वरूपों में वापसी करता रहा है अनगिनत परिवार बयानक विप्दा के दौर से गुजरे है हमारी सामोहिक पीड़ा को व्यक्त करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है लेकिन एक मात्र सांतुना इस बात की है कि बहुत से लोगों की जान बचाई जा सकी है महामारी का प्रभाव अभी भी व्यापक इस्थर पर बना हुआ है अतहा हमें सतर के रहना चाहिए और अपने बचाव में तनिक भी धील नहीं देनी चाहिए हमने अब तक जो सावधानिया बरती हैं उन्हें जारी रखना है मास्क पहनना और शोसल डिस्टेंसिंग बनाए रखना कोवीड अनुरूप बेवहार के अनिवार अंग रहे हैं कोवीड महामारी के खिलाफ लड़ाई में वज्यानिकों और विशेशग्यों द्वारा बताई गई सावधानियों का पालन करना आज हर देशवासी का राष्ट धर्म बन गया है यह राष्ट धर्म हमें तब तक निभाना ही है जब तक यह संकट दूर नहीं हो जाता संकट की इस घड़ी में हमने यह देखा है कि कैसे हम सभी देशवासी एक परिवार की तरह आपस में जुड़े हुए हैं सोसल डिस्टेंसिंग के कठिन दोर में हम सबने एक दूसरे के साथ निकटता का अनुभो किया है हमने मैसूस किया है कि हम एक दूसरे पर कितना निर्भर करते हैं कठिन परिस्थितियों में लंबे समय तक काम करके यहां तक की मरीजों की देख भाल के लिए अपनी जान जोकिम में डाल कर भी डाक्टरों, नर्सों और पैरा मेडिक्स ने मानवता की सेवा की है बहुत से लोगों ने देश में गतिविदियों को सुचार रूप से जारी रखने के लिए ये सुनिशित किया है कि अनिवार सुबधाएं उपलब्द रहें तथा सप्लाई चेन में रुकावट ना पैदा हो केंद्र और राजिस्तर पर जन सेवकों, नीती निर्माताओं, प्रशाशकों और अन्न लोगों ने समयानुसार कदम उठाए है इन प्रियासों के बल पर हमारी अर्थ विवस्ता ने फिर से गती पकड़ ली है प्रतिकूल परसितियों में भारत की द्रड़ता का ये प्रमान है कि पिछले साल आर्थिक विकास में आही कमी के बाद इस वित वर्स में अर्थ विवस्ता के प्रभावशाली दर्से बढ़ने का अनुमान है ये पिछले वर्स सुरू किये गए आत्म नर्भर भारत अवियान की सफलता को भी दरसाता है सभी आर्थिक छेत्रों में सुधार लाने और आवश्यकता अनुसार सहायता प्रदान करने हे तो सरकार नरंतर सक्री रही है इस प्रभावशाली आर्थिक प्रदर्सन के पीछे क्रसी और मैनुफेक्चरिंग छेत्रों में हो रहे बदलाओं का प्रमुख योगदान है मुझे यह जानकर प्रसनता हुई है कि हमारे किसान विशेश कर छोटी जोतवाले युवा किसान प्राकरतिक खेती को उत्साह पूर्वक अपना रहे हैं लोगों को रोजगार देने तता आर्थ विवस्ता को गती प्रदान करने में छोटे और मजोले उद्यमों ने मात पूर्वूम का निभाई है हमारे इनोवेटिव युवा उद्यमियों ने स्टार्ट अप एको सिस्टम का प्रभावी उप्योग करते हुए सफलता के नए कीरती मान इस्थापित किये हैं हमारे देश में विक्सित, विशाल और सुरक्षित डिजिटल पेमेंट प्लेट फार्म की सफलता का एक उदारन यह है कि हर महिने करोणों की संख्या में डिजिटल ट्रांजेक्शन किये जा रहे हैं जन संसाधन से लाव उठाने यानि डेमोग्राफिक डिविडेंड प्राप्त करने के लिए हमारे पारंपरिक जीवन मोलियों एवं आधुनिक कोशल के आदर ससंगम से युक्त राश्टी सिक्षानीती के जरिये सरकार ने समशित वातावन उपलब्द कराया है मुझे यह जानकर प्रशनता हो रही है कि विश्व में सबसे उपर की 50 इनोवेटिव एकॉनमीज में भारत अपना इस्थान बना चुका है यह उपलब्धी और भी संतोष जनक है कि हम व्यापक समावेश पर जोर देने के साथ साथ युगता को बढ़ावा देने में सक्षम है पिछले वर्स ओलंपिक खिलो में हमारे खिलाडियों के शानदार प्रदर्सन से लोगों में खुशी की लहर दोड़ गई थी उन युवा विजयताओं का आत्म विश्वास आज लाखों देशवासियों को प्रेरित कर रहा है हाल के महीनों में हमारे देशवासियों दवरा विभन्य छेत्रों में अपनी प्रतिवधता और करमटता से रास्ट और समाज को मजबूती परदान करने वाले अनेक उलेक नी उदाहरन मुझे देखने को मिले है उन में से मैं केवल दो उदाहरनों का उलेक करूंगा भारतिये नौसेना और कोचीन सिप्यार्ट लिम्टिट की समर्पित टीमों ने स्वदेसी वा आतियाधुनिक विवान वाहक पोत आई एसी विक्रांत का निर्मान किया है जिसे हमारी नौसेना में सामिल किया जाना है ऐसी आदुनिक सैन छमताओं के बल पर अब भारत की गणना विश्व के प्रमुख नौसेना सकती संपन देशों में की जाती है ये रक्षा के छेतर में आत्म निर्भरता की और अग्रसर होने का एक प्रभावशाली उदाहरण है इससे हटकर एक विशेश अन्भो मुझे बहुत हिर्दय इसपरसी लगा हरियाना के भिवानी जिले के सुई नामक गाउं में उस गाउं से निकले कुछ प्रवुद्ध नागरिकों ने समवेदन सीलता और करमटता का परिचे देते हुए स्वप्रेरित आदर्स ग्राम योजना के तहित अपने गाउं का काया कल्प कर दिया है अपने गाउं यानि अपनी मात भूमी के प्रति लगाओ और करतगता का यह एक अनुकरनी उदाहरण है करतग लोगों के हिर्दय में अपनी जन्म भूमी के प्रति आजीवन ममता और स्रद्धा वनी रहती है ऐसे उदाहरण से मेरा या विश्वास द्रण होता है कि एक नया भारत उभर रहा है ससक्त भारत और संबेदन सील भारत मुझे विश्वास है कि इस उदाहरण से प्रणा लेकर अन सक्षम देशवासी भी अपने अपने गाउं एवं नगर के विकास के लिए योगदान देंगे इस संदर में आप सभी देशवासीों के साथ मैं एक निजी अनवो साज़ा करना चाहूँगा मुझे पिछले वर्ष जून के महीने में कानपुर देहाद जिले में इस्तित अपनी जन्म भूमी अर्थात अपने गाउं परोंख जाने का सवभाग मिला था वहाँ पहुँचकर अपने आप ही मुझे में अपने गाउं की माटी को माथे पर लगाने की भावना जाग उठी क्योंकि मेरी मानता है कि अपने गाउं की धर्ती के आसीरवाद के बल पर ही मैं रास्टपति भवन तक पहुँच सका हूँ मैं विश्व में जहां भी जाता हूँ मेरा गाउं और मेरा भारत मेरे हिर्दय में विद्दमान रहते हैं भारत के जो लोग अपने परिश्वम और प्रतिभा से जीवन की दौड में आगे निकल सके हैं उनसे मेरा अनरोध है कि अपनी जड़ों को, अपने गाउं कस्वे, सहर को और अपनी माठी को हमेशा याद रखिए। साथ ही आप सब अपने जन्मिस्थान और देश की जो भी सेवा कर सकते हैं अवस्थ कीजिए। भारत के सभी सफल व्यक्ति यदि अपने अपने जन्मिस्थान के विकास के लिए निस्था पूर्वक कार करें तो इस्थानी विकास के आधार पर पूरा देश विक्सित हो जाएगा। प्यारे देशवासियों, आज हमारे सैनिक और सुरक्षा कर्मी देश अविमान की विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं। हिमालय की असहनी ठंड में और रेगिस्तान की भीशन गर्मी में अपने परिवार से दूर कोई मात्र भूमी की रक्षा में ततपर रहते हैं। हमारे ससस्त्रवल तता पुलिस कर्मी देश की सीमाओं की रक्षा करने तता आंतरिक विवस्था बनाए रखने के लिए रात दिन चौक्सी रखते हैं। ताकि अन सभी देशवासी चैन की नीद सो सकें। जब कभी किसी वीर सैनिक का निधन होता है तो सारा देश सोक संतप्त हो जाता है। पिछले महीने एक दुरघटना में देश के सबसे बहादूर कमांडरों में से एक जनरल बिपिन रावत, उनकी धर्म पतनी तता अनेग वीर वोद्धाओं को हमने खो दिया। इस हादसे से सभी देशवासीों को गहरा दुख पहुँचा। देवी और सजनों, देश प्रेम की भावना देशवासीों की करतब निस्था को और मजबूत बनाती है। प्रसन्नता हो रही है कि यह वर्ष ससस्त्र वलों में महिला ससक्तिकरण की द्रस्टी से विसेश महत्पून रहा है। हमारी वेटियों ने परंपरगत सीमाओं को पार किया है और अब नए छेत्रों में महिला अधिकारियों के लिए इस्थाई कमीशन की सुविदा आरंब हो गई है। साथ ही सैनिक स्कूलों तता सुप्रतिस्टित नेशनल डिफेंस एकडेमी से महिलाओं के आने का मार्ग प्रसस्त होने से सेनाओं की टैलेंट पाइप लाइन तो सम्रद होगी ही हमारे ससस्त्र वलों को बेहतर जेंडर बैलेंस का लाब भी मिलेगा। मुझे विश्वास है कि भविस्टिकी चुनोतियों का सामना करने के लिए भारत आज बहतर इस्तिती में है। अपना योगदान कर सकता है। भारत ने सदैव समस्त विश्व को एक परिवार ही समझा है। मुझे विश्वास है कि विश्व बंदुत्य की इसी भावना के साथ हमारा देश और समस्त विश्व समधाय और भी अधिक समरस तथा समरद भविश्व की ओर आगे बढ़ेंगे। प्यारे देश वासियों इस वर्स जब हमारे देश की आजादी के 75 साल पूरे होंगे तब हम अपने रास्टी इतिहास का एक महत पूर्ण पढ़ाव पार करेंगे। इस अवसर को हम आजादी का अमरत महत्सो के रूप में मना रहे हैं। मुझे यह जानकर प्रसंता हो रही है कि बड़े पैमाने पर हमारे देश वासि विसेश कर हमारे युवा इस अइतिहासिक आयोजन में उत्सा पूर्वग भाग ले रहे हैं। यह ना केवल अगली प्रीवी के लिए बलकि हम सभी के लिए अपने अतीत के साथ पुना जुड़ने का एक शानदार अवसर है। हमारा स्वतंद्रता संग्राम हमारी कवरवशाली एतिहासिक यात्रा का एक प्रेरक अध्याय था। स्वाधिनिता का यह 75 वर्ष उन जीवन मुल्यों को पुना जागरत करने का समय है जिनसे हमारे महन राश्ट्री अंदोलन को प्रेरणा मिली थी। हमारी स्वाधिनिता के लिए अनेक वीरांगनाओं और सपूतों ने अपने प्रान निउच्छावर किये हैं। स्वाधिनिता दिवस तथा गणतंत्र दिवस के राश्टी पर न जाने कितनी कठोर यातनाओं एवं वलिदानों के पश्चाथ नसीब हुए हैं। आईए गणतंत्र दिवस के अवसर पर हम सब स्रद्धा पूर्वक उन अमर वलदानियों का भी इस्मरण करें। प्यारे देशवासियों, हमारी शब्वता प्राचीन है परंतो हमारा ये गणतंत्र नवीन है। राश्ट निर्मान हमारे लिए निरंतर चलने वाला एक अभियान है। जैसा एक परिवार में होता है, वैसे ही एक रास्ट में भी होता है, कि एक पीड़ी अगली पीड़ी का बेहतर भविस सुनिश्चित करने के लिए करी मेहनत करती है। जब हमने आजादी हासिल की थी, उस समय तक आउपरिवेशिक साशन के सोशन ने हमें घोर गरीवी की स्थिति में डाल दिया था। लेकिन उसके बाद के 75 वर्सों में हमने प्रभाव साली प्रगती की है। अब युवापीडी के स्वागत में अवसरों के नए द्वार खुल रहे हैं। हमारे युवाओं ने इन अवसरों का लाव उठाते हुए सफलता के नए प्रतिमानिस थापित किये हैं। मुझे विश्वास है कि इसी उर्जा आत्म विश्वास और उद्यम सीलता के साथ हमारा देश प्रगती पत्वर आगे बढ़ता रहेगा तथा अपनी छमताओं के अनुरूप विश्व समधाय में अपना अग्रणी इस्थान अबस्प्राप्त करेगा। मैं आप सभी को पुना गनतंत्र दिवस की हाद दिक्ष्व कामनाय देता हूं। धन्यवाद जय हिंद। Dr. Shoot बॉजनिम्टी डाट इस ситу negócio忌नी हििए Dear fellow citizens, Namaskar. My heartiest greetings to all of you in India and abroad on the eve of the 73rd design Company. It is an occasion to celebrate what is common to us all..our Indianness it was on this day